पहली बार जंबो कार्य समिति की एक्चुअल मीटिंग। बैठक में रखे गए कई अहम प्रस्ताव। आइडियल कार्यकर्ता बनाने का संकल्प। 10 फीसदी वोट प्रतिशत बढ़ाने का भी टारगेट।
संकल्प लेकर के यहां से जाएंगे कि हम प्रत्येक बूथ पर जो 10-11 परसेंट वोट शेयर हमको बढ़ाना है, पूरे मध्य प्रदेश के अंदर हमारा संकल्प है कि कुशाभाऊ ठाकरे के जन्म शताब्दी वर्ष पर अपने संगठन काम के विस्तार के साथ जहां कमजोर है वहां काम को कैसे बढ़ाएंगे और संगठन काम के सुदृढ़ीकरण के साथ मध्य प्रदेश के अंदर इक्यावन परसेंट वोट शेयर का संकल्प लेकर के हम आगे बढ़े।
मध्यप्रदेश में बीजेपी ने वोट प्रतिशत बढ़ाने का लक्ष्य तय कर लिया है। कार्य समिति की बैठक में यह भी दिखा कि बीजेपी नेताओं के बीच जबरदस्त को-ऑर्डिनेशन है। एक नजारा यह भी दिखा कि कैलाश विजयवर्गीय सिंधिया की तारीफ करते दिखे।
तारीफ भी की आपने आज, अ, ज्योतिरादित्य सिंधिया जी के बारे में भी कहा है, अंदर काफी बातें हुई है।
नहीं, वो तो, वो तो तारीफ तो जो अच्छा काम करेगा उसकी करनी चाहिए।
वहीं प्रदेश में बेटियों की जन्म दर में बढ़ोतरी का भी जश्न मनाया गया। बेटियों के मामा कहे जाने वाले सीएम शिवराज सिंह चौहान का तो बीजेपी महिला नेताओं ने सम्मान भी किया।
बैठक बहुत दिनों बाद हुई है एक्चुअल, लेकिन अद्भुत हुई, और मैं अभूतपूर्व भी कहूं तो अतिशयोक्ति नहीं होगी। इस बैठक की योजना बनाने के लिए, बैठक की सारी व्यवस्थाओं के लिए, बैठक के स्वरूप के लिए और अंततः बैठक से निकलना क्या कंक्लूजन, निष्कर्ष, उस निष्कर्ष के लिए जो योजना हमारे प्रभारी जी के मार्गदर्शन में हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने, आदरणीय सुहास भाई साहब ने, हितानंद जी ने बनाई है, मैं मुक्त कंठ से आपको हृदय से बधाई देता हूं, आपका अभिनंदन करता हूं।
कोरोना काल में ही इस जंबो कार्य समिति का गठन हुआ था, जिसमें सिंधिया समर्थकों को भी शामिल किया गया। वैसे तो इसकी पहली मीटिंग वर्चुअल थी, लेकिन दूसरी मीटिंग में ये मजबूरी भी खत्म हो गई। और तो और बीजेपी नए लक्ष्य के लिए तैयार भी दिखी। इस बैठक में विपक्ष की नकारात्मकता पर भी चर्चा हुई। जनजातीय दिवस मनाए जाने पर भी बात हुई। 8 करोड़ वैक्सीन लगाकर रिकॉर्ड बनाने को भी प्रमुखता से रखा गया। और तो और गरीब कल्याण के क्षेत्र में किए गए कामों पर भी मंथन हुआ। सबसे खास बात और सबसे अहम बात यही है कि देश में बीजेपी आदर्श कार्यकर्ता बनाएगी और वोट प्रतिशत इक्यावन फीसदी तक बढ़ाएगी।
नमस्कार, मैं हूँ शरद द्विवेदी और आज का हमारा मुद्दा है आइडियल बीजेपी इक्यावन फीसदी टारगेट। कुछ समय पहले एक प्रोफेसर साहब से हमारी बात हो रही थी तो उन्होंने एक बड़ी दिलचस्प बात की। उन्होंने कहा, जब विद्यार्थियों से हमने कोरोना काल में जब हमने उनसे कहा कि ये जो आपकी परीक्षाएं हैं, ये परीक्षाएं आपकी एक्चुअल नहीं होंगी, वर्चुअल होंगी, तो उन्होंने कहा सर नतीजे भी वर्चुअल ही मिलेंगे, क्योंकि परीक्षा एक्चुअल नहीं हो रही है, आप हमें ऑनलाइन पढ़ा रहे हैं तो ऑनलाइन पढ़ाई के नतीजे जैसे होंगे आप कृपया उनको एक्सेप्ट कीजिएगा। अब यहाँ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जब ये कहते हैं कि ये बहुत दिनों के बाद एक्चुअल बैठक हुई है, मैं इसके कोई और मायने नहीं निकाल रहा हूँ, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि कोरोना काल में हम सब ऐसे आयोजनों से दूर रहे हैं। तो एक्चुअल का यहाँ मतलब है कि सारे कार्यकर्ता, वरिष्ठ कार्यकर्ता, कार्य समिति के मेंबर और तमाम जो बड़े नेता हैं वो एक मंच पर बैठे, सामने भी वरिष्ठ नेता और कार्यकर्ताओं का हुजूम, सदस्यों का हुजूम रहा और सब एक दूसरे की आंख में आंख देखते हुए, एक दूसरे की बॉडी लैंग्वेज को भांपते हुए आगे बढ़े। यही फर्क है एक्चुअल का और वर्चुअल का। एक्चुअल में आपको समझ आता है कि क्या संदेश लेकर हम यहाँ से जाएं, वर्चुअल में आप उसको कई बार, माफ़ कीजिएगा, एक भाषण की तरह ग्रहण करते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। और वर्चुअल आपको ये स्वतंत्रता भी देता है, अगर बड़ी मजबूत मॉनिटरिंग नहीं है तो, और कितने लोगों को टोकेंगे आप, हज़ारों लोगों को अगर आप एड्रेस कर रहे हैं तो क्या देख सकते हैं, कौन उबासी ले रहा है, कौन अपने मोबाइल में गुम हो चुका है। तो बीजेपी ने जिस तरह से ये लक्ष्य रखकर आगे बढ़ने का एक संकेत दिया है, ये बीजेपी की वही शैली है। और बीजेपी के चेहरे पर चुनौती, आने वाले वक्त की चुनौती का चिंतन भी बहुत साफ तौर पर नजर आया है। कोई गफलत नहीं है, जो चैलेंजेस हैं वो बहुत साफ तौर पर सामने दिखे हैं और इसीलिए बीजेपी अब एक मजबूत तैयारी के साथ आगे बढ़ना चाहती है। और कुशाभाऊ ठाकरे जी, पितृपुरुष एक तरह से मध्यप्रदेश में बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष रहे, उनके ये जन्म शताब्दी वर्ष में एक वो तोहफा भी देना चाहती है, कार्यकर्ताओं से अपेक्षा रखती है कि वो कुशाभाऊ ठाकरे के नाम पर आगे आएं और उसी तरह संकल्पवान होकर बीजेपी के लिए अनुकूल हर दृष्टि से अपने को साबित करें। आज फिर एक बार यही विषय है, जो मेहमान हमारे साथ हैं उनसे मिल लीजिए। मेरे साथ भोपाल स्टूडियो में है बीजेपी के नेता, वरिष्ठ नेता और प्रवक्ता उमेश शर्मा जी। बहुत स्वागत करता हूं उमेश जी आपका।
हमारे साथ हैं योगेश यादव जी, कांग्रेस के सीनियर लीडर, सेवा दल मध्य प्रदेश के पूर्व अध्यक्ष, उनका मैं बहुत स्वागत करता हूँ। साथ ही मनोज सैनी हमारे एग्जीक्यूटिव एडिटर हमारे साथ जुड़े हुए हैं, जो इस बैठक पर लगातार निगाह रखे हुए हैं, और चैतन्य भट्ट जी जबलपुर से वरिष्ठ पत्रकार, राजनीतिक विश्लेषक हमारे साथ हैं। मनोज, एक छोटी टिप्पणी आपकी, फिर हम आगे बढ़ते हैं, देखते हैं किस तरह का माहौल आपने फील किया। बहुत दिनों के बाद ये एक्चुअल बैठक हुई, सीएम शिवराज जी ने भी यही बात कही। किस तरह का मंजर था, कैसा दृश्य था? तमाम कुछ सधे हुए चेहरे थे, कुछ तने हुए चेहरे थे, कुछ भविष्य में झांकते हुए चेहरे थे, कुछ वर्तमान की चुनौतियों को समझते हुए चेहरे थे। किस तरह से आप एलोबरेट करेंगे इस महत्वपूर्ण बैठक को बीजेपी की? जी।
बिल्कुल शरद जी, आपने ठीक कहा है और ये बैठक अपने आप में कई मायने निकालती है और इसके यदि हम देखें तो वास्तव में ये एक्चुअल थी, क्योंकि यहाँ आंख में आंख डालकर बात की जा रही थी। मुख्यमंत्री का जब अंतिम संबोधन हुआ सभा समाप्ति से पहले तो वो उसमें दिखाई दे रहा था, वो हर कार्यकर्ता के आंखों में आंख डाल रहे थे, वो प्रदेश अध्यक्ष की आंखों में आंख डाल रहे थे, वो अपने मंत्री विधायकों को ताकीद कर रहे थे, कह रहे थे कि पत्र लाना थोड़ा कम कर दीजिए, कभी बिना पत्र के भी मिल लिया करिए। वो सबको कह रहे थे कि संभल कर चलिए, ये भारतीय जनता पार्टी का संगठन है, यहाँ ज्यादा उतावलापन मत दिखाइए। तो मतलब हर किसी को उन्होंने बताया। लेकिन बड़ी बात यह रही कि जाते जाते एक बड़ी सौगात कुशाभाऊ ठाकरे की जन्म शताब्दी मनाने जा रहे हैं, तो मिंटो हॉल का नाम कुशाभाऊ ठाकरे के नाम पर होगा, ये उन्होंने बड़ी घोषणा कर दी। लेकिन ओवरऑल हम बात करें पूरी बैठक की, तो सबको जब भी मौका मिला, चाहे मुरलीधर राव ने ये कहा कि आप मीडिया के साथ तो चलते हैं लेकिन भरोसा किसी पर मत कीजिए, मीडिया के भरोसे भी मत चलिए, यानी सीधे तौर पर कार्यकर्ता को ये कहा है कि ज्यादा दिखावे में मत आइए, काम करिए। दूसरी तरफ शिवराज सिंह चौहान मुख्यमंत्री है, जब अंतिम उन्होंने भाषण दिया तो सीधे तौर पर कार्यकर्ताओं को कहा, वरिष्ठ नेताओं को कहा कि थोड़ा सा बाहर आ जाइए बाकी चीजों से, क्योंकि किस्मत में जिसकी जो लिखा है वो जरूर मिल जाएगा। तो कई ऐसे मैसेज इसमें दिखाई दिए, इससे पहले ऐसी बैठकें नहीं हुई है। ये बात सच है कि यहाँ खुशनुमा माहौल था अंतिम दौर में और बिल्कुल आंख में आंख डालकर बात कही जा रही थी। और इस बैठक के बहाने इक्यावन फीसदी जो बात कर रही है अपनी वोट शेयर करने का, जिसमें दस फीसदी का इजाफा किया जाना करीब अड़तालीस परसेंट भारतीय जनता पार्टी के पास है, जैसा वी डी शर्मा अभी थोड़ी देर पहले कह रहे थे, तो उसको बढ़ाकर दस से बारह परसेंट करना है। और मुख्यमंत्री ने कहा कि मैं दो से तीन बजे तक, मतलब दो घंटे अब मैं एक कार्यकर्ता बन जाऊंगा, विस्तारक बन जाऊंगा, विस्तार भी करूंगा पार्टी के साथ, और एक ऐसी प्रबंध कमेटी बनाई जाए जो सत्ता के ऊपर भी ध्यान रखे और समय समय पर बताते रहे कि क्या करना है। यानी बहुत ही दिलचस्प एक बैठक का समापन हुआ है यहाँ पर, और ये कहा जा सकता है कि आज की बैठक एक नई लाइन तय करेगी।
जी चलिए जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मनोज जी आपका। तो बेहिचक एक अलग तरह की बैठक और इस बैठक में बीजेपी के वो तमाम दिग्गज भी मौजूद हैं। कैलाश विजयवर्गीय जो चंद दिनों पहले अमेरिका प्रवास पर थे और उनकी वर्षगांठ विवाह की अभी निकली है और उन्होंने बड़ी प्यारी सी पाती सोशल मीडिया पर शेयर की थी कि आप यहाँ हैं और हम वहाँ हैं, लेकिन ठीक है, प्रेम अपनी जगह शाश्वत है और हमेशा रहेगा। सारे दिग्गजों को एक साथ देखना, ये मैं नहीं कहता किसी को सबक लेने की ज़रूरत है इससे, लेकिन ये बीजेपी का मंच है जहाँ हर बड़ा नेता, हर मझोला नेता, हर छोटा नेता बिल्कुल सधे हुए अंदाज में रहता है कि ना ज़्यादा बोलूं ना कम बोलूं। ये बीजेपी है। एक छोटी टिप्पणी चैतन्य भट्ट जी की, फिर मैं राजनीतिक मेहमानों की तरफ लौटूंगा। चैतन्य जी, एक छोटी सी टिप्पणी आपकी। मनोज जी ने काफी कुछ एलोबरेट किया है, एक विश्लेषणात्मक पहलू आपकी आपकी तरफ से। जी चैतन्य जी। हम्म जी जी।
देखिए शरद जी, भारतीय जनता पार्टी जिस तरह से रणनीति बनाती है वो कोई आज की नई बात नहीं है।
हम्म।
वो बरसों से इस तरह की रणनीति बना रही है। विशेषकर जब अभी हाल ही में जो उपचुनाव हुए हैं उसमें जिस तरह से उसको जीत मिली है उससे उसको ये लग रहा है, और उसी का प्रतिफल ये था कि जब रैगांव और पृथ्वीपुर की जो सीट जो आदिवासी बहुल्य मानी जाती है उसमें भी उसको जब विजयश्री हासिल हुई तो उसको ये लगा कि हम अपना वोट जो परसेंट है वो कहीं ना कहीं बढ़ा सकते हैं।
हम्म।
दूसरी बात जो शायद सैनी जी ने नहीं बताई कि मुरलीधर राव ने भी ये कहा कि पार्टी लाइन से अलग हट के बयान नेता लोग ना दें। जाहिर सी बात है कि अभी बहुत से नेताओं ने इस तरह के बयान दिए जो जनता में गलत संदेश लेके जाते हैं। तो इस जो कार्य समिति की बैठक हुई है, और जैसा आपने भी बताया कि जब वर्चुअल बैठक होती थी तो लोगों के बॉडी लैंग्वेज समझ में नहीं आते थे, लेकिन जब सामने आदमी बैठा हुआ है और एक दूसरे से बात कर रहा है, आंखों में आंखें डाल के बात कर रहा है, तो सारी बातें समझ में आ जाती हैं। निश्चित तौर पे ये जो तैयारी है ये भारतीय जनता पार्टी की आगामी 2023 में जो चुनाव होने वाले हैं उसके लिए है। और ये हमेशा से होता आया है कि भारतीय जनता पार्टी जैसे ही एक चुनाव ख़त्म होता है तो दूसरे चुनाव की तैयारी में लग जाती है, और उसका जो संगठन है वो बहुत मजबूत है, इसमें तो कोई संदेह नहीं है। मुझे लगता है कि <clears throat> Congress को भी अगर अपनी इस तरह की तैयारी दिखाना है तो उसको भी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा। दूसरी बात, जो आइडियल आदर्श, आइडियल कार्यकर्ता की जो घोषणा की है कि हम एक आदर्श का आइडियल, तो उसकी क्या परिभाषा होगी ये अभी समझ से बाहर है, क्योंकि मुझे तो लगता है कि भारतीय जनता पार्टी का हर कार्यकर्ता अभी भी आदर्श है, वो पार्टी से अलग कहीं नहीं जाता, अनुशासन में बंधा हुआ है।
जी।
अब इसके अतिरिक्त कौन सा आदर्श उन कार्यकर्ताओं में ढूंढा जा रहा है, ये निश्चित तौर पे एक सवाल है जिसका शायद उत्तर उमेश शर्मा जी जरूर देंगे।
बिल्कुल, और उसके पहले थोड़ी सी रोशनी मैं भी विनम्रता से डालने का प्रयास ज़रूर करूंगा। कुशाभाऊ ठाकरे, जिनका नाम मध्य प्रदेश ही नहीं देश में है, आदर्श कार्यकर्ता कैसा हो जिसके पास दो जोड़ी कुर्ता पजामा हो, रहने के लिए घर की कोई व्यवस्था हो जाए तो ठीक है, नहीं तो जैसा प्राचीन परंपरा है कि कभी इस घर भोजन कभी उस घर भोजन। लेकिन जब से सत्ता में बीजेपी की भागीदारी बढ़ी है, बहुत कुछ बदला है और ये बीजेपी के खांटी कार्यकर्ताओं और बीजेपी के वरिष्ठ नेताओं के जो संगठन को बहुत गहराई से समझते हैं, उनके लिए चिंतन मनन और चिंता का भी विषय। उमेश जी, एक छोटी टिप्पणी आपकी। जी
शरद जी, मुझे लग रहा है कि आज तो मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी का प्रत्येक कार्यकर्ता आह्लादित है और उल्लासित है। वो कार्यकर्ता भी आह्लादित और उल्लादित है जो लगभग 800 की संख्या में यहाँ अपेक्षित था। और मुझे लग रहा है कि मध्य प्रदेश भारतीय जनता पार्टी का दूरस्थ अंचलों में रहने वाला बूथ का कार्यकर्ता, पन्ना प्रभारी और पेंच प्रभारी भी आज बहुत आह्लादित है। उसको लग रहा है कि बहुत दिनों के बाद हमारे सैन्य शिविर के अंदर जो है वो प्रत्यक्ष रूप से चर्चाओं का दौर चला है। राजनीतिक प्रस्ताव भी आए हैं, किसानों के विषयों में भी चर्चा हुई है, जनजाति समाज से जुड़े हुए विषयों के ऊपर भी चर्चा हुई है, महिलाओं के कल्याण की दृष्टि से भाई समग्रता से विषय पर चर्चा हुई है। समाज से भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता का अधिकतम जुड़ाव कैसे हो सकता है, और न केवल भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता का समाज से जुड़ाव, आज मुझे लग रहा है कि बैठक में जो शरद जी मुख्य बात थी कि समाज को भारतीय जनता पार्टी से अधिकतम कैसे जोड़ा जा सकता है, तो मुझे लग रहा है कि इस सेतु का निर्माण करने के लिए एक लक्ष्य तय करा गया कि इक्यावन प्रतिशत वोट प्रतिशत, और ये इक्यावन प्रतिशत वोट तभी प्राप्त किया जा सकता है शरद जी, केवल भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता चार कदम चल के इस लक्ष्य को प्राप्त नहीं कर पाएगा। इसके लिए हमको ये प्रयास करना पड़ेगा कि समाज भी हमारी तरफ थोड़ा सा एक आशीष का भाव लेकर हमारी तरफ दृष्टि डाले, हम पर उसका दृष्टिपात हो, एक स्नेह भरी दृष्टि से समाज हमको संबल प्रदान करे। तो मुझे लग रहा है कि दोनों मोर्चों पर एक साथ काम करने की सीख आज हम लोग लेकर लौट रहे हैं कि हम समाज के चरणों में जाएं और उन पर विश्वास उनका अर्जित करने का प्रयास करें और इस तरह का भाव समाज में विकसित कर पाए कि समाज को भी हम पर विश्वास हो। और ये जो इक्यावन प्रति, आखिरी बात शरद जी, फिर योगेश जी भाई साहब को सुनना मुझे हमेशा रुचिकर लगता है, ये इक्यावन प्रतिशत जो वोट लक्ष्य है, मुझे लग रहा है शरद जी कि ये वो निर्णायक आंकड़ा है कि जो लगभग तीस पैंतीस साल तक भारतीय जनता पार्टी को राजनीतिक रूप से चिरायु प्रदान करेगा। क्योंकि इक्यावन प्रतिशत वोट का मतलब है कि चाहे पंचायत का चुनाव हो, नगरीय निकाय का चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो, लोकसभा का चुनाव हो, लोकतंत्र की हर एक अग्नि परीक्षा में हम जो संविधा डालेंगे उससे अगर इक्यावन प्रतिशत का यज्ञ भाग हमको प्राप्त हो जाता है तो मुझे लगता है कि राजनीतिक रूप से हम बहुत बलशाली होंगे और पुष्ट होंगे।
चलिए योगेश जी, मैं तुलना नहीं कर रहा हूं, लेकिन ऐसी बैठक अपेक्षित तो होती है हर संगठन की। मुकुल वासनिक जी हों, दिग्विजय जी हों, अजय सिंह जी हों, अरुण यादव जी हों, पचौरी जी हों, और दिल्ली से भी कुछ महत्वपूर्ण जी आए और यहाँ विराजें और फिर एक बड़ा मैसेज जाए कि नहीं हम ठीक है जो हो गया सो हो गया, लेकिन अभी हम लड़ेंगे, क्षतशीश मगर नतशीश नहीं, इस तरह का कुछ संकल्प गूंजे तो फिर ऐसा लगे कि दोनों योद्धाओं योद्धाओं के जो प्रमुख योद्धा हैं मध्य प्रदेश के राजनीतिक समरांगण के, उनके धनुष की प्रत्यंचा की टंकार दिग दिगंत में गूंज रही है। लेखक हैं आप दोनों, विचारक हैं, हिंदी के उपासक हैं, इसलिए थोड़ी भाषा प्रांजल हो उठी है। प्रणाम करते हुए आप दोनों को। जी योगेश जी।
देखिए शरद जी, उमेश जी की भाषा और ज्ञान की समग्रता के बारे में कोई संशय नहीं है, जो उनकी विचार की अभिव्यक्ति है। आ, परमात्मा से यही प्रार्थना है कि उमेश जी की जो अपनी वैचारिक अनुभूतियां हैं या वैचारिक उनका जो संप्रेषण है, उस आधार पर ही यदि भारतीय जनता पार्टी को कुछ ज्ञान का भंडार प्राप्त हो जाए, क्योंकि अभी तक मैं स्वयं ही इस बात को लेकर कंफ्यूज हूं कि वर्चुअल और एक्चुअल की परिभाषा माननीय मुख्यमंत्री जी क्या देना चाहते हैं। एक्चुअल शब्द का प्रयोग शायद उन्होंने इसलिए किया कि अभी तक वो सब भ्रम में ही जी रहे थे, वास्तविकता से दूर थे, आज उनको वास्तविकता को नजर आया है। तो मेरा अभिप्राय यही है उमेश जी, आप जैसे ज्ञानदाता उनको जरूर मार्गदर्शन करें कि यदि वो भ्रम से दूर हट गए तो उनको कई भ्रम को दूर करना पड़ेगा। आज मीटिंग चार चौबंद हुई, ये महत्वपूर्ण नहीं था, महत्वपूर्ण ये था कि हम उन समाज के लिए कैसे बात करें। जो एजेंडा मैं शरद जी बता देना चाहता हूं कि कांग्रेस अपने एजेंडे को लेकर चल रही है, दलित एजेंडा है, आदिवासी एजेंडा है, महिलाओं का एजेंडा है, युवाओं के रोजगार का एजेंडा है, और उसके साथ ही साथ हमें इस बात पर भी बहुत ही ज्यादा गंभीरता से विचार किया जाना चाहिए कि आ, जैसे मनोज जी ने बड़ा अच्छा शब्द का प्रयोग किया कि आंख से आंख मिला रहे थे शिवराज सिंह जी, अब आंख से आंख मिलाने की ये पार्टी नहीं बची, अब आंख दिखाने की आवश्यकता है। क्योंकि मुझे बड़ा व्यथित करने वाला ये बयान लगता है कि भारत क्या संपूर्ण ब्रह्मांड में आ, सनातन धर्म का प्रवाह करने वाले और ज्ञान और विचार प्रकट करने वाली विश्व की सबसे पवित्र जाति, आप मेरे अभिप्राय आपको स्पष्ट हो गया होगा, उच्च जाति को जेब में रखने की बात यदि भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता करता है तो ये दुर्भाग्यशाली क्षण है। इतना अहम, इतना अहंकार कभी नहीं होना चाहिए। सनातन पर, परंपरा के निर्वाह करने वाली जाति के खिलाफ ये टिप्पणी निश्चित ही अपमानजनक है। आज बिसाहू लाल जी की टिप्पणी तो इतनी, जिसको मैं कह सकता हूं कि उसका उल्लेख करना भी यहाँ पर उचित नहीं होगा, शरद जी मेरे भाव को समझ रहे होंगे। तो भारतीय जनता पार्टी आत्मविश्लेषण कर रही है तो अपने बेलगाम मंत्रियों पर भी करें, अपने विचार पर भी करें, और जैसा सुनियोजित आप कल्पना करते हैं कि हमें ये करना है, इतने इक्यावन परसेंट वोट तक पहुंचना है, उससे पहले आवश्यकता है कि समाज जो हर जगह से, चाहे वो सामान्य जाति का समाज हो, दलित हो, पिछड़ा वर्ग हो, किसी भी जाति का समाज हो, अल्पसंख्यक हो, अभी कहीं ना कहीं बेचारकी के अंतर्गत व्यथित है, प्रताड़ित है, पराजित है। तो इन सभी बातों पर समग्र विचार की आवश्यकता है। और मैं तो बिल्कुल मान्यता देता हूं कि उमेश जी ने जो विचार का प्रवाह किया है, शायद उसका अनुसरण कर रहे भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता, तो बहुत बड़ी बात होगी, ये सार्थक मीटिंग होगी।
चलिए जी जी, मैं
अभी मैं इस मीटिंग को बहुत सार्थक नहीं मानता हूं।
मैं चलूंगा फिर एक बार हमारे जो तटस्थ प्रेक्षक हैं चैतन्य भट्ट जी की तरफ। चैतन्य जी, क्रिकेट चूंकि हमारे लिए बड़ा भारत में खेला भी खूब है, देखा भी खूब है, तो तुलना भी उसी से आ जाती है कि कई बार जब चुनौतियां बड़ी गहरी होती हैं तो जिनको आप कहते हैं कि एक पूरी टीम 11 प्लेयर्स की डिलीवर करती है, और ख़ासतौर से निचले क्रम की जो मजबूती रहती है, जैसे जैसे आप नीचे उतरते चले जाते हैं बैटिंग ऑर्डर में, तो पता चलता है कि जो स्पिनर थे और जिनका सर्वोच्च स्कोर ही 20 रहा है, आज 70 रन वो भी बना गए। कार्यकर्ता की महत्ता राजनीतिक दलों में बिल्कुल इसी तरह है कि कई बार बहुत बड़े बड़े स्वनामधन्य जो हैं नेता, वो बहुत गहरी चुनौती का सामना करते हैं किन्हीं किन्हीं कारणों से, लेकिन निचले स्तर पर ये कार्यकर्ता भरोसा पैदा करता है लोगों में कि नहीं, हमारी ही पार्टी श्रेष्ठ है। इस दृष्टि से आप इस बैठक को कैसे देखते हैं? क्योंकि 2023 का चुनाव एक चुनौतीपूर्ण चुनाव इस मायने में है कि कोविड की दो लहरें हैं बीच में, मध्य प्रदेश में पहले कांग्रेस की सरकार और फिर सत्ता परिवर्तन होता है, और आर्थिक चुनौतियां बराबर चल रही हैं। तो पार्टी चाहे बीजेपी हो चाहे कांग्रेस हो, चुनौती बहुत गहरी है, और इस चुनौती में चुनाव रूपी वैतरणी को पार कराने वाला अगर कोई सबसे महत्वपूर्ण किरदार है तो उसका नाम है कार्यकर्ता। जी चैतन्य जी। जी
शरद जी, पहले तो आप तीनों को बहुत शुद्ध हिंदी बोलने के लिए बहुत बहुत बधाई।
धन्यवाद सर।
निश्चित तौर पे उमेश शर्मा जी के साथ साथ जो यादव जी ने भी अपनी शुद्ध हिंदी का उच्चारण किया, उससे बड़ी प्रसन्नता हुई।
जी आप भी कम नहीं है सर हिंदी में। जी जी
दूसरी बात, जहाँ तक कार्यकर्ता की बात आप शरद जी कर रहे हैं तो <laughs> तो मुझे लगता है कि कार्यकर्ता ही किसी भी पार्टी को सत्ता में पहुंचाता है।
जी जी हम्म
अगर कार्यकर्ता दमदार है, कार्यकर्ता मेहनत कश है, कार्यकर्ता का अपने प्रति, अपनी पार्टी के प्रति बहुत ज़्यादा अनुराग है, तो निश्चित तौर पे वो अपनी तरफ से पूरी मेहनत करता है। और और जब वो मेहनत करता है तो फिर अपनी पार्टी को वो सत्ता में पहुंचाने के लिए एक सीढ़ी का काम करता है। लेकिन अक्सर होता ये है शरद जी के जो बड़ी पार्टियां होती हैं वो जब चुनाव होता है तब तो कार्यकर्ता की बहुत पूछ परख रखती हैं, लेकिन जब चुनाव हो जाता है तो वही कार्यकर्ता बेचारा जब मंत्रियों के दरवाजे पे जाता है तो उसको निराशा हाथ लगती है। तो अगर भारतीय जनता पार्टी अपने कार्यकर्ताओं के प्रति बहुत ज़्यादा इस तरह का जो अनुराग दिखा रही है कि कार्यकर्ता ही हमारी सब कुछ है और उसको वो उत्साहित भी कर रही है कि अब जो कुछ भी है सत्ता में अगर आना है तो वो आपके ही कंधों पे उसका बोझ है। इक्यावन प्रतिशत वोट लेने की जो बात है वो निश्चित तौर पे कार्यकर्ता के दम पे ही मिल पाएगा, क्योंकि एक एक बूथ पे अगर लोगों को लाने की कोशिश भारतीय जनता पार्टी का कार्यकर्ता करता है या कांग्रेस का कोई भी कार्यकर्ता करता है, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, तो निश्चित तौर पे उस पार्टी को सफलता मिलती है। तो भारतीय जनता पार्टी का तो मुझे लगता है कार्यकर्ता अपने आप में वैसे भी बहुत ज़्यादा पार्टी के प्रति आसक्ति रखता है। जहाँ तक कांग्रेस की बात है तो जैसा कि भी कांग्रेस के प्रवक्ता ने कहा कि मैं इस बैठक को सार्थक नहीं मानता, लेकिन मुझे लगता है कि कांग्रेस में भी इस तरह की बैठकें होना चाहिए और तमाम जो बड़े नेता हैं, जो उनके हाई कमान है, उनको भी यहाँ आना चाहिए, क्योंकि जब बड़ा नेता आता है तो कार्यकर्ताओं में एक गजब का उत्साह पैदा होता है, उसको लगता है कि हमारा बड़ा नेता हमारे तरफ भी दृष्टिपात कर रहा है। तो कांग्रेस को इस बात का अनुसरण करना चाहिए। देखिए, अच्छी बात अगर कोई कर रहा है, अगर अच्छी पार्टी कर रही है तो उसका अनुसरण करना मुझे लगता है कि कोई ख़राब बात नहीं है।
बिल्कुल जी जी।
निश्चित तौर पे कांग्रेस अभी काफ़ी प्रभावशाली है मध्य प्रदेश में, इनके और उनके विधायकों में ज़्यादा अंतर नहीं है। तो अगर इसी तरह का कोई आयोजन कांग्रेस भी करेगी तो निश्चित तौर पे इसका फ़ायदा भी उसको आगामी चुनाव में मिल सकता है।
आ, बड़े परिप्रेक्ष्य में अगर हम देखें तो जब कांग्रेस की सरकार रही 2018 से लेकर डेढ़ वर्ष तक, तो यह आरोप लगा कि उसको वेटेज नहीं मिला। आरोप ये भी लगा कि मिलने का समय नहीं मिलता है दिग्गज नेताओं से, मुख्यमंत्री से, कैबिनेट मिनिस्टर से, या उनकी तवज्जो जिस तरह होनी चाहिए वो नहीं रही। बीजेपी की तरफ अगर आप आते हैं तो यहाँ बीजेपी का जो कार्यकर्ता है वो भी ये महसूस करता है कि जिस तरह की एक प्रणाली पहले थी वो प्रणाली अब और अधिक मजबूत हो ऐसा नजर नहीं आ रहा है। उसकी चिंता करने वाले लोग जैसे पहले थे, मुख्यमंत्री जी को खंडवा में कहना पड़ा बाय इलेक्शन में कि अब कुशाभाऊ ठाकरे जी नहीं है, प्यारेलाल खंडेलवाल नहीं है, और अब मैं हूं आपका संरक्षक, कस्टोडियन मैं हूं। ये कहने की जरूरत इसलिए भी पड़ी कि कार्यकर्ता पुराने दिनों को याद करता है तो वर्तमान में प्यारेलाल जी और कुशाभाऊ ठाकरे जी की छवि ढूंढता है। उमेश जी।
शरद जी, जो आपने बात कही है, मुख्यमंत्री जी ने भी आज उस बात को कहा है, भिन्न प्रकार से कहा है। मुख्यमंत्री जी ने बहुत आत्मीयता के साथ प्रदेश अध्यक्ष जी को आग्रह करा है कि जो हमारी प्रबंध समितियां हैं, जो चैतन्य जी कह रहे थे कि प्रबंध समितियां, तो प्रबंध समितियां, मैं चैतन्य जी को भी थोड़ा सा, चैतन्य जी तो बहुत वरिष्ठ पत्रकार है, केवल एक संदर्भ के लिए, चूंकि वो हमारी कार्यपद्धति की व्यवस्था है और प्रबंध समितियां हमारे यहाँ हमेशा से होती है, जिसको कोर कमेटी कहा जाता है। आज मुख्यमंत्री जी ने बहुत प्रतिबद्धता के साथ इस बात का आग्रह करा है कि चाहे मैं जाऊं, मैं मतलब स्वयं मुख्यमंत्री भी जाएंगे, या कोई मिनिस्टर दौरे पर जाएगा, या कोई भी सरकार से जुड़ा हुआ प्रतिनिधि भी जाएगा, तो उसका जो कार्यक्रम है उसमें ये प्रबंध समितियों का अभिमत लेना आवश्यक है। और प्रबंध समितियां जो सरकारी कार्यक्रम होते हैं शरद जी, कुछ और कुछ कार्यक्रम ऐसे होते हैं आके बहुत व्यस्तता भरे होते हैं, पर मुख्यमंत्री जी ने बहुत आ, मुझे लग रहा है कि हट आग्रह के साथ प्रदेश अध्यक्ष जी को कहा है कि आप इस प्रकार की एक व्यवस्था निर्माण करिए कि प्रबंध समितियां ये सुनिश्चित करेगी कि चाहे मुख्यमंत्री का भी दौरा हो रहा है तो अनिवार्य रूप से कार्यकर्ताओं के लिए उसमें समय निकालना पड़ेगा और कार्यकर्ताओं से एक मुक्त संवाद उस व्यस्तता के दौरान भी करा जा सके, ताकि कार्यकर्ता की जो अपेक्षा अपने संगठन से है या अपने नेताओं से है, कार्यकर्ता खुलकर अपनी अपेक्षा उनको व्यक्त करे। और साथ में मुख्यमंत्री जी ने कार्यकर्ताओं के लिए भी मर्यादा का, का थोड़ा सा आग्रह करा है। तो मुझे लग रहा है कि कहीं ना कहीं एक आखिरी बात शरद जी की जो आ, ये माना जाता है कि भारतीय भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता का एक गुण वैशिष्ट्य तो है, और ये गुण वैशिष्ट्य जो है ये स्वाभाविक रूप से हमारी कार्यपद्धति के कारण हम लोगों में विकसित हो जाता है। क्षण भर के लिए कहीं कोई व्यक्तिगत आकांक्षा की पूर्ति ना भी हो पाए, तब भी आप मान के चलिए कि अंततः भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता में ये निरपेक्ष भाव जो है वो स्थायित्व के साथ रहता है कि हमारे वैचारिक संगठन का विस्तार होना चाहिए, हमारा विचार की समाज में स्वीकार्यता बढ़ना चाहिए। आज भी आखिरी बात शरद जी की प्रदेश कार्य समिति का जो नेपथ्य बना था, जो वहां पर बनाया गया था, उसकी जो पंच लाइन थी उसमें बाएं हाथ पर दाहिने हाथ पर लिखा हुआ था कि देश प्रथम और बाएं हाथ पर लिखा था कि सदैव प्रथम। तो ये हमारी स्थापना 21 अक्टूबर 1951 को भी यही भाव था कि देश प्रथम, और आज जब हम 26 नवंबर 2021 को बैठे तो उसमें ये लाइन आगे जुड़ी हुई है कि सदैव प्रथम। तब भी हमारे लिए देश प्रथम था और आज भी हमारे लिए देश प्रथम है। और ये जो देश प्रथम का भाव है शरद जी, मुझे लगता है कि ये हमारी जो व्यक्तिगत आकांक्षा है इनको कभी भी हमारे मनोमस्तिष्क में मनोमालिन्य के रूप में आने नहीं देता है।
जी चलिए जी योगेश जी, योगेश जी जी।
नहीं देखिए, निश्चय ही बात जो भी अभिप्राय उमेश जी ने स्पष्ट किया, सबकी अपनी अपनी पंचलाइन होती है और देश प्रथम, और इसमें तो कोई बात की किसी को कोई, जिसको मैं कह सकता हूं कि एक तो ये स्वाभाविक अभिव्यक्ति है, साथ ही साथ जैसे कांग्रेस ने भी कहा, इंदिरा जी ने भी कहा, सत्यमेव जयते की हमने बात कही तो श्रममय जयते की भी बात कही, और ये अभिप्राय हर पार्टी को होना चाहिए। और हम गौरवान्वित है इस हेतु कि कांग्रेस एक राष्ट्रीय स्तर की पार्टी है, कांग्रेस एक आंदोलन है। मेरा बस अभिप्राय यह है कि मैं नहीं चाहता कि मैं बहुत सारे सुझाव दूं और आप मेरे सुझाव के बारे में कोई चैतन्यता प्रदान करें। सबकी अपनी अपनी प्रणालियां रहती हैं, लेकिन ये चुभने वाली बात होती है कि आपको अब आंख दिखाने की आवश्यकता है। यदि आप कुशाभाऊ ठाकरे को आदर्श मान रहे हैं, आ, उनकी सात्विकता और उनके साधुत्व की तरफ जा रहे हैं, तो आपको उन प्रणालियों की तरफ भी जाना पड़ेगा। आपको, मुझे बड़ा आश्चर्य होता है भारतीय जनता पार्टी की कार्य प्रणाली को देखकर कि एक मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, जो कोरोना के कार्य के बाद भी जिसके प्रदर्शन बहुत ही ज्यादा कमजोर रहा, उसके बाद अभी हमीदिया कांड के बाद भी उस मंत्री को हटाया नहीं गया या बिसाहू लाल सिंह जैसे बयानवीर लोगों को हटाया नहीं जाता, तो कहीं ना कहीं से ऐसा लगता है भारतीय जनता पार्टी इन चीजों को पचाने की कोशिश कर रही है, पचाने की कोशिश कर रही है या आंख को मूंदने की कोशिश कर रही है। आ, तो इस तरीके का जो चरित्र सामने आता है तो फिर आ, वो जो हमारा भाव अभिव्यक्ति है और जो हमारी कर्मशीलता उसमें बहुत बड़ा अंतर नजर आता है और कार्यकर्ता अपने आप को उपेक्षित मान, मानता है, चाहे वो बंगले पर जाता है, चाहे उनसे मिलने की कोशिश करता है।
चलिए सर, अब मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा। जी बिल्कुल। चलिए योगेश जी, मैं आगे नहीं बढ़ा पाऊंगा, लेकिन इतना इतना ज़रूर कहूँगा कि आ, सीखने की गुंजाइश हमेशा रहती है और एक ऐसी पार्टी जो सत्ताधारी दल में है और जिसको ये भी आप कह सकते हैं कि जिसको आप ही की खामियों का फ़ायदा मिला और वो सत्ता में लौट आई फिर से, उस पार्टी में इतनी चिंता है कि दिन भर वो कार्यकर्ता की बात सुन रहा है, कार्यकर्ताओं की जो चुनौतियां हैं उनको देखा जा रहा है, कार्यकर्ताओं से मैदान में रहने और बहुत अधिक अपेक्षा भाव के साथ सत्ता के आसपास न रहने के लिए भी आग्रह किया जा रहा है।
तो ये जो गैप है ये बहुत महत्वपूर्ण गैप।
तो ये बताता तो है कि बीजेपी में एक सतत प्रक्रिया है और ये प्रक्रिया कहीं ना कहीं असर तो दिखाती ही है। हाँ, इसमें कोई शक नहीं, जैसा आप भी कह रहे हैं और जैसा हम चौथे स्तंभ भी देखते हैं कि कई चुनौतियां बीजेपी के समक्ष भी हैं और इनमें से कई, अधिकांश बल्कि मैं कह सकता हूं कि कार्यकर्ताओं से जुड़ी हुई हैं, क्योंकि बीजेपी का कार्यकर्ता स्वाभिमानी है, वो कांग्रेस के कार्यकर्ता की तरह खुलकर अपनी नाराज़गी नहीं जताता है, लेकिन वो नाराज़गी ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होती है जो मन में कैद हो जाती है, और मन का ये जो कैद होना है ये ज़्यादा चुनौतीपूर्ण इस मामले में है कि बीजेपी का वो कार्यकर्ता पीढ़ियों में बना है और उस कार्यकर्ता की तुलना में जो 10 करोड़ कार्यकर्ताओं का फिगर है, मैं तुलना नहीं कर रहा हूं, लेकिन बहुत सारे कार्यकर्ताओं को अभी बीजेपी को समझना है, उसकी रीति नीति को जानना है, लेकिन जो परंपरा से बीजेपी का कार्यकर्ता है, जो उसकी रीति नीति को जानता है, उसका सौ फीसदी लेना ही बीजेपी की चुनौती है। और बीजेपी जानती है कि इस चुनौती को वो पूरा कर पाई तो फिर आगे कोई तकरार भी नहीं है, कोई रार भी नहीं है। बहुत शुक्रिया उमेश जी, शुक्रिया योगेश जी, बहुत शुक्रिया चैतन्य भट्ट जी। बने रहिए Bansal News पर। आगे देखिए छत्तीसगढ़ आज का मुद्दा, राज्य केंद्र में रार, पीएम आवास।